तो आइए आज हम लोग शुरू करते हैं संस्कृत का पहला चैप्टर के प्रश्न उत्तर। जैसा कि कल हम लोग पहले चैप्टर के पांचों श्लोकों का अर्थ को देखे, उसको समझे और लिखे। आज हम लोग इसके प्रश्न उत्तर को लिखेंगे और उसे समझेंगे। आपको किताब में हर चैप्टर में दो तरह के प्रश्न दिए जाएंगे, एक मौखिक और एक लिखित। एक मौखिक और एक लिखित। रही बात कि आपको एग्ज़ाम में कौन आएगा, तो अब तो एग्ज़ाम में कोई भी क्वेश्चन नहीं दे रहा है पीछे से। पहले केवल लिखित था, क्योंकि मौखिक परीक्षा तो होती नहीं है। लेकिन यहाँ पे हम मौखिक और लिखित दोनों पढ़ेंगे, क्योंकि पीछे जो सवाल दे रहा है उसमें से एक नंबर का सवाल, दो नंबर का सवाल उसे हिंदी में ट्रांसलेट करके आपको एग्जाम में दे रहा है क्वेश्चन। और संस्कृत में भी जो इसमें एक पद वाला जो उत्तर है ज़्यादातर करके वो सवाल एग्जाम में दे रहा है। तो हम किताब के अंदर से तो सवाल जानेंगे ही, टेस्ट होगा तो हम पीछे वाले सवाल को भी कंप्लीट करेंगे ताकि कोई रिस्क न लिया जाए। एग्जाम में सवाल कहीं से भी आए, किधर से भी आए, हमारा एक भी सवाल नहीं छूटना चाहिए। सो हम मौखिक और लिखित दोनों पढ़ेंगे। क्लियर? तो चलिए किताब में आज हम लोग शुरू करेंगे मौखिक का। किसका जी? मौखिक वाले क्वेश्चन और आंसर का। तो ये चैप्टर वन मंगलम जो उपनिषद से लिया गया है मौखिका, और इसका पहला क्वेश्चन है एक पदेन उत्तरम वदत। एक पदेन उत्तरम वदत। एक मतलब एक, पदेन मतलब पद में, उत्तरम वदत उत्तर बोले, वदत मतलब होता है बोले, एक पद में उत्तर बोलना है।
तो रही बात कि यहाँ पे तो भाईभा का परीक्षा हो नहीं रहा है। भाईभा का अर्थ होता है मतलब मुंह से बोलने वाला, तो इसे हम लिख ही लेते हैं और उसे समझते हैं ताकि एग्जाम में अगर क्वेश्चन आए, 25 नंबर का एग्जाम में आपको ऐसे ही सवाल रहेंगे एक नंबर वाले, जो एक पद वाला देख रहे हैं ना, इससे 25 क्वेश्चन रहते हैं। बहुत मायने रखता है 25 क्वेश्चन 25 नंबर का। और उसी तरह किताब में 25 नंबर, यानी टोटल 50 नंबर का सवाल आपको किताब से दिया जाएगा और बाकी 50 नंबर के जो क्वेश्चन होंगे वो आपको संस्कृत व्याकरण से दिए जाएंगे। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं। क नंबर क्वेश्चन है, हिरण्यमयेन पात्रेण कस्य मुखम अपिहितम। हिरण्मयन का अर्थ क्या होता है जी? सोना। पात्रेण मतलब बर्तन, सोने के समान बर्तन से कस्य मतलब किसका, मुख अपिहितम मुख ढका हुआ है, यानी आज सोने के बर्तन से किसका मुख ढका हुआ है? आज लालच से किसका मुख ढका हुआ है? तो हम कहेंगे सत्य का। क्या कहेंगे? सत्य का। तो आपको सवाल कैसे दे सकता है एग्जाम में? इसमें चार ऑप्शन दे सकता है। कहेगा असत्य का, सत्य का, दोनों, इनमें से कोई नहीं। असत्य का, सत्य का, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो आप किस पर टिक करेंगे? सत्य का या सत्यस्य। सत्यस्य का हिंदी क्या होता है? सत्य का। सत्य मतलब सत्य, स्य मतलब का, सत्यस्य। तो आज सोने के बर्तन से किसका मुख ढका हुआ है? तो सत्य का। तो पहला का आंसर क्या होगा जी? सत्यस्य। उसी प्रकार ख नंबर है, सत्य धर्माय प्राप्तये किम अपावृणु, यानी सत्य और धर्म के लिए। सत्य मतलब सत्य, धर्म यानी कि धर्म, और आय, सत्य धर्माय, माय मतलब आय, तो सत्य और धर्म के लिए, तो आय का होता है के लिए, क्योंकि संप्रदान कारक है।
सत्य धर्माय, सत्य और धर्म के लिए प्राप्त किम अपावरेणु, सत्य और धर्म की प्राप्ति के लिए किसको हटाना होगा, किसको दूर करना होगा? तो वो है हमारे मन से लालच को, यानी कि लोभ। जब तक हमारे मन में लालच रहेगा, सांसारिक मोहमाया रहेगी, तब तक हम सत्य और धर्म की प्राप्ति नहीं कर सकते। जैसा कि आप लोगों ने महात्मा बुद्ध का नाम सुना होगा, वो एक राजा के लड़के थे, लेकिन जैसे ही उनको ये ज्ञान हुआ कि सत्य और धर्म की प्राप्ति तभी हो सकती है जब मैं इस संसारिक मोह माया और लालच को छोड़कर एक सन्यासी का जीवन बिताऊं, तो वे घर छोड़कर चले जाते हैं और सत्य और धर्म की प्राप्ति करते हैं। तो सत्य और धर्म की प्राप्ति करने के लिए हमारे मन से क्या हटाना होगा? लालच को, लोभ को। समझ गए बात को? अब ग नंबर, ब्राह्मण मुखम केन आच्छादितम अस्ति। ब्राह्मण का जो मुख है आज किससे आच्छादित है, किससे ढका हुआ है? तो हिरण्मयेन पात्रेण, सोने के समान बर्तन से। यानी आज जो ब्राह्मण है वे भी अपने मुख को किससे ढके? इसका अर्थ क्या होता है? मतलब कि आज ब्राह्मण क्या हो गए हैं? तो लालची हो गए हैं। तो लालची का अर्थ क्या हुआ कि उनके मुख पर सोने का बर्तन हो गया। सोने का बर्तन का अर्थ हुआ ना, मतलब कि लालच होना, मन में लालच होना। तो इनका भी मुख किससे ढका हुआ है जी? हिरण्यमयन पात्रेण। घ नंबर देखेंगे, महतो महियान कह। महतो मतलब महान से, महियान भी महान, कह कौन है? महान से भी महान कौन है? तो हम लोग दूसरे श्लोक में पढ़े थे, अड़ो अड़ियान महतो महियान जंतोर निहितो गुहायाम, यानी कि हे प्रभु, ये जो आत्मा है वो अणु से भी छोटा है और महान से भी महान है। तो कौन महान से महान है? तो आत्मा, मन की जो आत्मा है हमारे शरीर के अंदर, वो महान से महान है और अणु से भी छोटा है।
तो महतो महियान कह, महान से भी महान कौन है? तो हम कहेंगे आत्मा। कौन है जी? आत्मा। उसके बाद अंग नंबर है अणो अड़ियान कह, तो ये भी अणु से भी छोटा, अणु से भी छोटा कौन है? तो आत्मा। छ नंबर है पृथ्वी वयादे महत परिमाण युक्तात पदार्थात महतर कह। मतलब कि पृथ्वी व्यादे, इस पृथ्वी में, पृथ्वी पर सबसे महान, सबसे बलवान कौन सा पदार्थ है, कौन सी वस्तु है? तो कौन सी वस्तु का अर्थ क्या हुआ? कोई सामान की बात नहीं की जा रही। तो इस पृथ्वी पर अगर महान से ही महान, कोई शक्तिशाली से शक्तिशाली कोई वस्तु हुए, वस्तु है, कोई व्यक्ति है, तो वो है हमारे परम पिता परमेश्वर, क्योंकि भगवान से बढ़कर कोई नहीं है। चाहे मनुष्य कितना ही आगे बढ़ जाए, आज हर चीज की खोज कर दे, लेकिन वो भगवान नहीं बन सकता है। क्या नहीं बन सकता है जी? भगवान नहीं बन सकता है। तो क्वेश्चन है कि पृथ्वी पर महान से ही महान, शक्तिशाली से भी शक्तिशाली कौन सा पदार्थ है? तो कहेंगे परम पिता परमेश्वर, परम पिता परमेश्वर। ठीक है, आगे देखते हैं। छह नंबर है कि दृशः पुरुषः निज इंद्रिय प्रसादात आत्मन महिमानं पश्यति शोक रहितस्य भवति। मतलब कि कीदृश पुरुष, कैसा पुरुष, निज इंद्रिय अपने इंद्रियों को प्रसादात नियंत्रित करके आत्मन महिमानम अपने आत्मा को महान बनाकर पश्यति देखता है, शोक रहितश्च भवति तो वो शोक से रहित हो जाता है। शोक से रहित होने का अर्थ हुआ मतलब दुखों से वो बाहर निकल जाता है। वह कैसा व्यक्ति होता है जो अपने शरीर के इंद्रियों, इंद्रियों मतलब क्या होता है, शरीर के अंगों को, शरीर के अंगों को नियंत्रित करके अपने आत्मा को महान करके देखता है और शोक से रहित हो जाता है, तो वो व्यक्ति होता है सत्यस्य मार्गे चलती, जो सत्य के मार्ग पर चलता है। किसके मार्ग पर चलता है? सत्य के मार्ग पर चलता है। सत्यस्य मार्गे चलती, जो सत्य के मार्ग पर चलता है। ओके, आगे देखेंगे ज नंबर, किम जयम प्राप्नोति।
किसकी जय होती है? किसकी जय होती है? तो कहेंगे सत्यस्य, सत्य की जय होती है, क्योंकि कहा गया है सत्यमेव जयते, सत्य की जय होती है। और झ नंबर है किम जयम न प्राप्नोति, किससे जय की प्राप्ति नहीं होती है, कौन जय नहीं होता है? तो असत्यस्य यानी झूठ या असत्य जो है उसकी कभी भी जय नहीं होती है, अंत में एक न एक दिन वो हार ही जाता है। और लास्ट है इसका, कह नाम रूपंच विहाय समुद्रे अस्तम गच्छन्ति। कह नाम, किसका नाम, रूपंच और रूप, रूपंच नाम और रूप, विहाय समुद्रे समुद्र में मिलकर अस्तम गच्छन्ति समाप्त हो जाता है। मतलब वो किसका नाम है, किसका रूप है, जब वो समुद्र में मिलता है तो उसका वहीं से समाप्तिकरण हो जाता है। तो वो है नदियाँ। कौन जी? नदियाँ जब समुद्र में मिलती हैं तो वे अपने नाम और रूप को खो देती हैं। तो हम लिखेंगे नधा। नधा मतलब एक नदी, नधा मतलब बहुत सारी नदियाँ। तो एक नंबर सवाल को आप लोग बढ़िया से समझ गए। इसका क्वेश्चन अगर आएगा, आपसे पूछा जाएगा तो आप लोग बना देंगे। चलिए हम दो नंबर सवाल को देखते हैं। अब हमारा दूसरा क्वेश्चन है, एते शाम पद्यानाम प्रथम चरणम मौखिक रूपेण पूरयत। यानी कि एते शाम पद्यानाम, नीचे दिए गए पदों में प्रथम चरणम, प्रथम चरण को देखकर मौखिक रूपेण पूरयत, मौखिक रूप से पूरा करें। मतलब कि आपको बोलना है। तो हम बता चुके हैं कि बोलना तो है, लेकिन हम लोग लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको वाइवा का एग्जाम तो होगा नहीं, लिखित ही होगा, तो लिखित की ही बात करें ज़्यादा। अब आपको करना क्या है कि नीचे जो पद दिए गए हैं उनको पहले देखिए, उनको देखने के बाद उनके बाद जो भी इसमें शब्द आएंगे उसको आपको जोड़ देना है, लिख देना है। जैसे कौन नंबर है हिरण्यमयन, तो आप लोग किताब में पढ़े हो कि हिरण्यमयन पात्रेण सत्यस्य अपिहितम मुखम। तो आपको क्या करना है ना कि हिरण्यमयन के बाद वो पूरा लाइन लिख देना है।
यानी जहाँ तक वो लाइन गया है उस लाइन को पूरा कर देना है, इसमें भरना है। जैसे ख नंबर है अड़ो अड़ियान, उसके बाद लिख देंगे महतो महियान। अड़ो अड़ियान के बाद देखिए किताब में दो नंबर श्लोक महतो महियान। ग नंबर है सत्यमेव जयते, ये तीसरा श्लोक है, पहला लाइन है, तो सत्यमेव जयते तो लिख देंगे ना नृतम, ना नृतम, किताब में देखेंगे सब है। उसी तरह घ नंबर यथा नद प्रवहति, तो इसी तरह इसको भरेंगे। और पांचों सवाल को हमने नहीं भरा है, ये आपके लिए मैं दे रहा हूँ कि कल आप लोग इसे बना कर लाएंगे, इसे हम चेक करेंगे, तो इसे कंप्लीट हो जाएगा आपसे, बना लीजिएगा। बोलिए कोई दिक्कत कि लिखवा दें? हाँ तो चलिए ठीक है, इसको आप लोग बना के लाइएगा, आप लोगों के लिए यही होमवर्क रहेगा और उसे याद करेंगे। साथ ही साथ याद करते चलेंगे तो आपके ऊपर बर्डन नहीं बढ़ेगा, मतलब ज़्यादा लोड नहीं बढ़ेगा एक बार में। रोज़ का रोज़ याद करते रहिए, क्योंकि ज़्यादा सवाल तो हम लिखवाए नहीं हैं, समझाए काफ़ी अच्छे तरीके से। और बाकी सवाल जो दो हैं उनको हम लोग कल पूरा करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। तो अब आप एक नंबर सवाल को उतार लेंगे। चलिए शुरू कीजिए लिखना।